भर्ती की बात करें तो एनटीटी को लेकर आज हमने जो इलेक्ट्रॉनिक डेवलपमेंट कॉरपोरेशन और एजुकेशन डिपार्टमेंट दोनों से बात की थी, इसके लिए अभी रिजल्ट का इंतजार है, नई सरकार बनेगी उसके बाद ही हो पाएगा, क्योंकि नई सरकार से पहले इसमें परमिशन लेनी पड़ेगी कि प्रोसेस को लेकर एज इट इज जाना कि नहीं। अगर सरकार वर्तमान आ गई तो भी परमिशन लेनी पड़ेगी, क्योंकि बीच में नोटिफिकेशन या परमिशन नहीं हो सकती, और अगर नहीं आई तो फिर अंडर रिव्यू ये पहले ही मैटर हो जाएगा। तो जो इसमें 4000 से ज़्यादा मुझे लगता है सैंतालीस सौ के आसपास पोस्ट है, वो भी जो फैसला होगा मतदाताओं का जो जनादेश होगा उस हिसाब से ये डिसाइड होगा। मामलों पे जाए हम नौकरियों की बात कर लेते हैं जो चुनावी फेर में फंस गई हैं। नौकरियों में देखिए सबसे पहले तो बात यह है कि जो आ, मामले हैं अभी नौकरियों के, उसमें वन विभाग ने दिसंबर में अब कुक और हेल्पर की भर्ती करनी है ऐसा कहा है। 2 नवंबर तक इन्होंने फॉर्म जमा करने थे। एक हज़ार बासठ पोस्ट हैं जिसमें पैरा वर्कर ये भरे जा रहे हैं और ये रेस्ट हाउसेज जो है फॉरेस्ट के उसमें भर्ती होगी। इसी तरह की भर्ती जल शक्ति विभाग में भी है, जो रेस्ट हाउस नए बने हैं उनमें ये भर्ती होगी, उन्होंने भी एप्लीकेशन ले रखी है। जहां तक बात है इसके बाद आबकारी विभाग में तो यहाँ 73 कर्मचारी जो हैं वो पुलिस की, आबकारी पुलिस जो है अलग से भर्ती की इन्होंने परमिशन दे रखी है। अगर हम एजुकेशन की बात करें तो उसमें 54 स्कूलों में वोकेशनल टीचर रखे जाएंगे, 20 नवंबर तक ये अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह की सारी भर्तियां चुनावी फेर में इसलिए फंसी हैं क्योंकि इनका फैसला नई सरकार करेगी। यदि वर्तमान सरकार रिपीट हो गई तो ये ये पॉसिबिलिटी है कि ये प्रोसेस कंटिन्यू रहे, लेकिन अगर नहीं रिपीट हुई तो कांग्रेस
की सड़कों पर उतरे Jbt प्रशिक्षुओं का धरना धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, क्योंकि पिछले कल प्रशिक्षु मंडी में उग्र हुए थे और आज कक्षाओं का बहिष्कार करने के बाद धर्मशाला में सड़कों पर उतरे और लगातार विरोध इस बात का हो रहा है कि जितने भी Jbt टैट हैं उसमें बीएड धारकों को एंटर ना किया जाए, उन्हें बाहर रखा जाए। Jbt भर्ती में इसी को लेकर लंबे समय से विरोध चल रहा है और जितने भी प्रशिक्षु हैं अब बीएड डिग्री धारक मांगी है और इसके तहत अब 1900 पदों को भरने की प्रक्रिया यहां पर शुरू होगी। हालांकि इसके लिए केंद्रीय चुनाव आयोग की अनुमति का इंतजार किया जा रहा। डीएलएड को राहत यहां पर नहीं मिली है। डीएलएड बीएड दोनों ही भर्ती के पात्र होंगे, ये काफी महत्वपूर्ण है। साथ में प्रदेश में 2500 Jbt के पद इस समय खाली चल रही है। यही कारण है कि यहाँ पर हिमाचल प्रदेश के शिक्षा विभाग ने केंद्र से बड़े स्तर पर इसकी डिमांड करते हुए उन पदों को भरने के लिए मामला केंद्रीय चुनाव आयोग।
बात है जिला परिषद के कर्मचारियों की, तो जिला परिषद को लेकर जो नए स्केल को लेकर अभी फैसला नहीं हुआ है, इसको लागू नहीं किया जा सका है क्योंकि डिपार्टमेंट ने इसको लेकर कुछ क्वेरीज के साथ सचिवालय वापस फाइल भेज दी थी।
वो वापस नहीं मिली है, ना ही मर्जर को लेकर फैसला हो पाया है। और अगर अभी क्लैरिटी हो भी जाएगी तो भी इस बारे में जो फाइनेंशियल बेनिफिट है वो बीच में नहीं दिया जा सकेगा। 8 दिसंबर की जो काउंटिंग की डेट है या जो आ, आप कहिए कि जो ये इलेक्शन का जो कोड ऑफ कंडक्ट है उसकी डेट, दरअसल 2016 से 2022 के बीच में बहुत सारे लोग रिटायर हुए हैं और इन्हीं की फिक्सेशन में देरी हो रही थी, जिसके कारण इनके पेंशन की फिक्सेशन में भी इशू आया था। और पेंशनरों के साथ जब जेसीसी हुई थी तो उसमें ये मामला मुख्यमंत्री के सामने भी उठाया गया था। लेकिन अब बीच में फाइनेंस डिपार्टमेंट को ट्रेजरी से ये सवाल बार बार पूछे जा रहे थे कुछ विभागों के द्वारा कि जो 2016 से 2022 के बीच के रिटायरीज हैं उनको एरियर सैलरी का देना है या पेंशन का देना है। दरअसल हुआ यह था कि 2016 से मान लीजिए 2019 तक कर्मचारी सेवा काल में रहा और 2019 में रिटायर हुआ और 2019 से 2022 के बीच में वो पेंशनर रहा। तो जब नया पे रिवीजन लागू हुआ तो उसके लिए फिक्सेशन दोनों में होना था, सैलरी में भी और पेंशन में भी, इसीलिए दोनों जगह उसके एरियर बन रहा था, सैलरी में भी पेंशन में भी। ट्रेजरी से बड़े सारे विभाग फिक्सेशन में ये पूछ रहे थे कि इसमें क्योंकि सरकार ने जो ऑर्डर किया था वो सीलिंग लगाई थी पचास हज़ार और साठ हज़ार की, क्लास वन से थ्री तक पचास हज़ार की और फिर आगे क्लास फोर के लिए साठ हज़ार की, पेंशनरों के लिए जो एक ही सीलिंग पचास हज़ार की थी। तो ये बार बार पूछा जा रहा था विभागों की ओर से कि केवल सैलरी देनी है या पेंशन देनी है। तो उसमें ये डिसाइड हुआ था, जो ये ट्रेजरी की तरफ से फाइनेंस को पूछा गया, फाइनेंस ने इनको क्लैरिटी वर्बली बता दिया था, उसके बाद इसको लागू भी कर दिया गया। कोड ऑफ कंडक्ट था, इसलिए ना तो कोई इंस्ट्रक्शन इशू हुई, ना कोई नोटिफिकेशन हुई, ना ऑफिस मेमोरेंडम कोई जारी हुआ। तो इसीलिए अब जो पेंशनर 2019 या 18-19 से लेकर 22 के 21 के बीच में रिटायर हुए हैं उनको।